नमस्कार, news1india देख रहे हैं यहाँ पर मैं हूं आपके साथ प्रभा जोशी। उपचुनाव को लेकर बीजेपी ने मंथन शुरू कर दिया है। एम एल सी के खाली पद पर प्रत्याशी की घोषणा शीर्ष नेतृत्व करेगा। विधानसभा उपचुनाव में दस सीटों पर तीन तीन नामों का पैनल भेजा जाएगा। बीजेपी नवनिर्वाचित सांसदों का सम्मान भी करेगी और बीजेपी ने एक पेड़ मां के नाम अभियान की शुरुआत भी की है। अभियान में नेताओं की सहभागिता की रणनीति भी तय की गई है और बीजेपी कोर कमेटी का फैसला हुआ है। तो बीजेपी उपचुनाव की तैयारियां कर रही है। जो है आपको बताते चले कि उत्तर प्रदेश में दस सीटों पर उपचुनाव होना है और उपचुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी की ओर से भी अब तैयारियां शुरू कर दी गई है। मंथन शुरू हो चुका है। और चलिए ज्यादा जानकारी के साथ नीलेश चौहान संवाददाता जुड़ चुके हैं। नीलेश, उपचुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने अब मंथन शुरू कर दिया है।
देखिए, बिल्कुल आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश और देश भर में हाल ही में लोकसभा चुनाव संपन्न हुए हैं। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश से सीटों की उम्मीदें थीं, उन सीटों पर भारतीय जनता को पार्टी को हार का सामना करना पड़ा है। हाल फिलहाल की अगर हम बात करें तो अब मंथन शुरू कर दिया गया और उत्तर प्रदेश में दस विधानसभा सीटों पर जो है उपचुनाव होने हैं, तो उसको लेकर भी अब जो है मंथन शुरू कर दिया गया है कि कैसे कौन प्रत्याशी होगा, किस तरीके से उसका चुनाव करना है, उसका अब जो है चुनाव शीर्ष नेतृत्व करेगा।
हम्म।
यानी कि कहा जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी के जो बड़े नेता हैं या दिल्ली में बैठे जो बड़े नेता हैं, वो कहीं ना कहीं ये चुनाव करेंगे कि उत्तर प्रदेश की जो खाली हुई दस विधानसभा की सीटें हैं उन पर कौन चुनाव लड़ेगा, किसको टिकट दिया जाएगा, कौन उम्मीदवार होगा।
जी।
कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में सीटों का जिस तरीके से चुनाव भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव में किया था, जिसका खामियाजा उसको भुगतना पड़ा, वो गलती दोबारा भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में दोहराना नहीं चाहती।
हम्म।
यही कारण है कि कई आ, मंथन के बाद आ, जो उत्तर प्रदेश में उपचुनाव होने हैं उनके आ, जो आ, सीटों का है उस पर कौन प्रत्याशी होगा उसका डिक्लेरेशन होगा। फिलहाल ये कहा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश की बात करें या दिल्ली की बात करें, दोनों जगहों पर जब इस बात को लेकर मंथन हो जाएगा कि उत्तर प्रदेश की सीट पर कौन चुनाव लड़ेगा, उसके बाद ही उम्मीदवार का चयन होगा और उम्मीदवार का चयन होने के बाद भारतीय जनता पार्टी पूरी दमखम के साथ उत्तर प्रदेश में उपचुनाव के मैदान में उतरेगी, क्योंकि उपचुनाव ये तय करेगा कि दो हज़ार सत्ताईस में जब उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव हो, विधानसभा चुनाव हो, तो उस विधानसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को फिर से पूर्ण बहुमत मिले।
हम्म।
यही कारण है कि इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी कोई चूक नहीं करना चाहती है कि उम्मीदवारों का जो चयन है वो गलत हो और अगर चयन गलत होता है तो जाहिर सी बात है कि भारतीय जनता पार्टी को नुकसान उठाना पड़ेगा।
जी।
ऐसे में भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व ये चुनाव में उम्मीदवारों का चयन तय करेगा कि कैसे किसको उम्मीदवार बनाकर मैदान में उतारा जाए, ताकि दो हज़ार सत्ताईस में जब उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव हो उस, उस दौरान भी भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत की सरकार बना सके।
हम्म
फिलहाल देखना होगा कि संगठन और सरकार के कौन से वो चेहरे होते हैं जो उत्तर प्रदेश में होने वाले उपचुनाव को लेकर कैंडिडेट का चयन करेंगे, उम्मीदवार किसको बनाना है इस पर मोहर लगाएंगे।
जी नीलेश, एक बात भी जरूर यहाँ पर समझाएं कि जिस तरीके से लोकसभा के चुनाव में उत्तर प्रदेश में तैंतीस सीटों पर ही भारतीय जनता सिमट भारतीय जनता पार्टी सिमट गई और अब चुनाव की अग्नि परीक्षा है भारतीय जनता पार्टी के सामने और इन दस सीटों पर पूरा जोर भारतीय जनता पार्टी ने लगाया है। एक तरफ जहां विपक्षी दल इंडी गठबंधन के तहत चुनावी मैदान में फिर से उपचुनाव में देखने को मिल सकते हैं, अभी फिलहाल उनकी तरफ से भी अपने जो प्रत्याशी है उनका ऐलान नहीं किया गया है। क्या भारतीय जनता पार्टी भी अभी फिलहाल ये इंतजार कर रही है कि सामने वाले प्रतिद्वंदी अपने प्रत्याशी को उतारे, उसके आधार और उसके बाद विचार विमर्श होगा कि किस प्रत्याशी पर दांव कौन सी विधानसभा सीट पर लगाना है?
देखिए, बिल्कुल अगर हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी की रणनीति ही दूसरे पार्टियों से उसको अलग बनाती है, क्योंकि बूथ स्तर पर भारतीय जनता पार्टी अपने कैंडिडेट का चयन करती है।
जी
बूथ स्तर से जो उनके बूथ अध्यक्ष होते हैं, बूथ स्तर के जो पदाधिकारी होते हैं, उनसे फीडबैक लिया जाता है। उसके बाद जो मंडल स्तर होता है, मंडल स्तर पर जो पदाधिकारी हैं वो अपना फीडबैक देते हैं कि क्या उस विधानसभा क्षेत्र से जिस कैंडिडेट को भारतीय जनता पार्टी अपना उम्मीदवार बना रही है वो सुटेबल है कि नहीं है, जनता के बीच में उसकी लोकप्रियता कैसी है।
हम्म
उन तमाम चीजों का ध्यान रखते हुए कई लेयर का जो उनका फीडबैक वाला सिस्टम होता है, वो सिस्टम को फॉलो करने के बाद ही भारतीय जनता पार्टी किसी भी प्रत्याशी को अपना उम्मीदवार बनाती है।
जी
तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ये चाहती है कि उत्तर प्रदेश में जब उपचुनाव हो तो जो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार जिनको मैदान में उतारा जाए वो जो है जीत कर लौटे, क्योंकि जिस तरीके से लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आया है, जो उम्मीदें थी भारतीय जनता पार्टी को, उम्मीदें पूरी नहीं हुई हैं।
हम्म जी
तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी कोई खामी नहीं छोड़ना चाहती है कि उत्तर प्रदेश में उपचुनाव में कोई कमी हो जिसके कारण जो है भारतीय जनता पार्टी को नुकसान उठाना पड़े। तो ऐसे में कैंडिडेट का चयन जो है तमाम लेयर की फीडबैक के बाद ही जो है किया जाएगा कि कैंडिडेट सुटेबल है कि नहीं है, जनता के बीच में उसकी लोकप्रियता कैसी है, जनता के बीच में उसने क्या काम किया है, जनता किसे अपना उम्मीदवार बनाना चाहती है।
हम्म जी
तो उन तमाम चीजों को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी अपने उम्मीदवारों का चयन करेगी। उसके अलावा अगर हम उत्तर प्रदेश के दूसरे पार्टियों की बात करें, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, कांग्रेस हो, कहीं ना कहीं जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में दोनों ने गठबंधन करके जो उत्तर प्रदेश के अंदर बड़ा उलटफेर किया है, उसको देखते हुए ये कहा जा सकता है कि उपचुनाव में भी अब इन पार्टियों को उम्मीदें बढ़ गई हैं कि उपचुनाव जब होगा तो इनके कैंडिडेट जो है जीतकर वापस लौटेंगे।
हम्म जी
फिलहाल देखना होगा कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से अपने उम्मीदवारों का चुनाव करती है।
जी चलिए ठीक है नीलेश, आप हमारे साथ बने रहिएगा, आगे भी आपसे जानकारी लेंगे।